गुद मॉनिंग डॉय अब्रिवन बेटा हमने टिक्नोमेटिक रिश्योज की वैल्योग पढ़ाता हैं इन बिट्मीन 0 तु 90 अब उस पे बेस्ट जो एक्सराइज 8.2 है उसके किस्टनों को नो सोल गरते हैं NCRT एक्सराइज 8.2 जो है ठीक है देखो 8.2 में first question है बेटा first question का first part है वी कहारे कि भी sine 60 sine of 60 degree cos of 30 degree plus sine of 30 degree cos of 60 degree इसकी value आपने find out कर दे हैं तो पिटा टिक्नामेंटिक रिश्योज की वैल्यू जो जब आपको पता है, के वल आपने यहाँ पे वैल्यू पूट करनी, 16 166 की value होती है under root 3 by 2 166 की value under root 3 by 2 cos 30 पीटण जो椅ं 60 کی value होती है वोह आपको पता है cos 30 की value होती है क्योंकि 30 और 60 degree पर sin or cos जो है वो exchange होती है 30 और 60 पर sin or cos exchange होती है तो cos 30 पर यह होगा under root 3 by 2 sin 30 1 by 2 होता है जो sin 30 होता है वही cos 60 होता है इसको simplify कर लेंगे under root 3 under root 3 पे पिटा 3 हो जाएगा 2 goes to 4 हो जाएगा इसको multiply करेंगे तो 1 by 4 add कर देंगे पिटा base 4 एंगा 3 plus 1 that is 4 upon 4 which is equal to 1 तो technomatic ratios जो है इनकी value आपको याद होने चीए 0 से 90 की बीच में तभी आप इनकी calculator कर सकते हैं चीए देखा second question देखा second question देखा इसका second part अभी second part अभी हमारे पास है 210 square 45 degree plus में अभी plus में अभी आपास square 30 minus of sine square 60 इसको simplify करते है twice of 1045 1045 की value 1 होती है square cos 30 cos 30 वही value होगी जो sine 60 पे होती है यानि कि under root 3 by 2 scale minus sine 60 under root 3 by 2 2 square simplify करें 1 का square 1 1 को 2 से multiply करेंगे 2 इसको square करेंगे under root 3 का square 3 2 का square 4 3 upon 4 minus में 3 upon it 4 पीटा ये positive अभी होगी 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 हो 3rd part ये विटा ये करेंगे भी cos 45 cos of 45 डी 3rd part ये फिर्स फिशन का 3rd part cos 45 है नीचे sac of 30 है sac 30 और plus में है cos sac 30 ठीक है इनकी values put कर दें cos 45 कितमा होगी cos 45 होता है विटा 1 by and root 2 sac 30 sac 30 की value चाहिए तो dellیکמה sac 30 हुआ प्याहिए sat 30 हमें value चाहिए तो हम जाएमे cos 30 पे हमें पता हिरे इसका रैसी proper होता है और पॉस 30 के एगर value चाहिए तो हम जाए हमे mask 60 पे mask 60 की value होती है under root 3 by 2 उसका रैसी proper कर देंगे तो exact 30 की value होती है 2 by under root 3 इसको सिंप्लिफाइए करते पीटा उपर वाले टर में आज टीज नीचे वाले काल सिम लेजे थे अंडरूट 3 इसको सिम लेजे अंडरूट 3 उपर वाले टर में आज टोनों से प्लिफाइए हुआ तो क्या आया है वे टो अंडरूट 2 की अंडरूट 2 की मल्टिप्लिकेशन टो और अंडरूट 2 को इससे करेंगे तो यह आएगा प्लस में 2 अंडरूट 6 चाहिए हाक देनोमिनेटर में ट्रमाप की एरिश्लाइजशन करोह हुआ हुआ हूसे तो अंड्रूट नोट रिंग में कुछ से मंटिक्ली हुआ करते हैं अंड्रूट थि इससे मंटिक्ला है और तो अंड्रूट वारा ना नुब अले से मंटिक्ला होता है विदाउट Kathy तो को पर अंड्रूट 6 और अंडरूट 3 को जब आप इससे करें तो यह जाएगा 2 अंडरूट 18 अप आँ रेशनाइडेशन का कोई दी क्यों देलोंडेटर में पिटा आपको पता है कि पॉर्मुला बनता है A स्केर माइनस B स्केर यह नीचे आप लिख सकते हैं 2 अंडरूट 2 स्केर माइनस में 2 अंडरूट 6 स्केर उपर वाली ट्रम में पिटा 2 कॉमन है अंदर अगा अंडरूट 6 माइनस अंडरूट 18 नीचे इसका स्केर करते हैं भी और इसको सिंप्लिफाइए करो गया माइनस ऑफ 16 और 21 पे और 8 पे यह जो गया यह लेगा अंडरूट 6 माइनस अंडरूट 18 अपॉर माइनस आपको एक इस माइनस साइन को फिर दें अंडरूट 18 माइनस अंडरूट 6 अपॉर 8 ठीक है यहां पर अंडरूट 18 को आप सिंपलिफाइए कर सकते हो अंडरूट 18 के फैक्टर हमें पता है 3 प्रोस 3 प्रोस 2 होते हैं और कोई भी नंबर अंडरूट में जब 2 पर आ जाता है तो आउट उसको कितने पार लिखते हैं तो यहां पर अंडरूट 18 को हमने सकते हैं 3 अंडरूट 2 माइनस अंडरूट 6 है अपॉर 8 यह इस कांसर है चीक है पेटा तो यहार करके देखना प्लाइक देशा है